Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे European cricket T10 league की, जो कि मैच होने वाला है यहाँ से ब्रिगेड वर्सेस ग्रिफिन्स के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर्स पे एक, एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर्स हमारे लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहने वाला है, उसके बारे में बात कर लेंगे। प्लीज़ Pitch Report देख लेंगे, प्लस लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम देख ले एक बार कि कौन से प्लेयर को हम लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। टी टेन है, इसमें विनिंग करना थोड़ा सा आसान होने वाला है। अगर एक दो चीज़ें अगर आप समझ लेते हो तो आसान होने वाला है। तो चलिए दोनों ही टीम के बारे में देख लेते हैं एक बार और बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो इस मैच की बात करूँ इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिए, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिलते रहे। तो इस वीडियो की, इस मैच की बात करें तो ये मैच दोपहर में एक बजकर तीस मिनट यानी कि डेढ़ बजे शुरू होगा कर्टमा और मलंगा स्पेन में, जो कि यहाँ पर अभी रिसेंट में रिसेंटली अभी टी टेन खेली गई थी, इसके बाद वापस एक बार फिर से यहीं पर ही टी टेन खेली जा रही है। Pitch Report की बात करें तो दोनों को हेल्प मिल सकती है, यहाँ से बॉलर और बैट्समैन दोनों ही अच्छा कर सकते हैं। इवन अच्छा बड़ा स्कोर भी हो सकता है और विकेट भी गिरती हुई दिख सकती है। बाकी एवरेज स्कोर की बात करें तो यहाँ से 120 रन के आसपास का स्कोर बनता हुआ दिखेगा, क्योंकि यार आर्टिफिशियल पिच है, यहाँ पर सपाट पिच ही रहने वाला है और एक अच्छा स्कोर यहाँ से देखने को मिल सकता है। बात करें यहाँ से टीम ब्रिगेड की, तो ये जो क्लब है वो आयरलैंड से जुड़ा हुआ है, यानी कि आयरलैंड के कुछ डोमेस्टिक प्लेयर्स भी इसमें खेल रहे हैं। तो यहाँ से अच्छी अच्छी टीम बन सकती है। यहाँ से टीम ब्रिगेड की बात करो तो डेविड ब्रार जो कि ओपनिंग करवा सकते हैं। यहाँ से देखो, और ये जो प्लेइंग इलेवन है यहाँ से ऊपर नीचे थोड़ा बहुत हो सकता है, आप अंडरस्टैंडिंग कर सकते हो, क्योंकि टी टेन है और यहाँ से खेली हुई मैच में भी ऊपर नीचे बहुत सारा होता है। तो यहाँ से तो हमको रिसेंटली प्रेडिक्ट करना है, ये हमको क्लब मिला था, यहाँ से थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है। डेविड ब्रार आपको ओपनिंग करवाते हुए दिख सकते हैं। ओवरऑल छः मैचेस खेले जहाँ पर एक सौ अड़तीस रन किए हुए पंद्रह की एवरेज से। आयरलैंड की फर्स्ट क्लास जो फर्स्ट क्लास खेले हुए और वहाँ के रिकॉर्ड से उनके छः मैच के अंदर एक सौ अड़तीस, तो ठीक ठाक प्रदर्शन रहेगा और अच्छा प्रदर्शन हो सकता है, क्योंकि टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाएंगे, प्लस आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में दिख जाएंगे। हो सकता है आपको विकेट कीपिंग करवाए तो कैचिंग से स्टंपिंग से भी पॉइंट्स दे सकते हैं। बात करें यहाँ से डेविड मुर्डोक, तो राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, राइट हैंड फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं। इनके बैटिंग के बॉलिंग से सकते बॉलिंग के कोई रिकॉर्ड्स नहीं है, लेकिन चार मैच खेले जहाँ पर बारह पॉइंट पाँच की एवरेज से पचास रन किए हुए हैं। तो ये आपको ओपनिंग करवाते हुए दिख सकते हैं। <clears throat> ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहेगा। यहाँ से बात करूँ इफ्तिकार हुसैन की, तो पाकिस्तान की तरफ से डोमेस्टिक मैच खेल चुके हैं। लिस्ट के इनके रिकॉर्ड्स मिले जहाँ पर 24 मैच के अंदर एक हज़ार बावन रन है, 52 की एवरेज से और 8 विकेट भी निकाले हुए। काफ़ी उम्र दराज है, I think शायद 48 के प्लस उम्र है इनकी, यानी कि उनचास के करीब के उम्र के हैं। काफ़ी उम्र दराज प्लेयर्स है, लेकिन उनके जो रिकॉर्ड्स है काफ़ी अच्छे हैं और कभी भी अच्छा कर सकते हैं। टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवा सकते हैं, वन डाउन खेल सकते हैं। तो यहाँ से और आपको बैटिंग से बॉलिंग से दोनों ही से अच्छा कर सकते हैं। यहाँ से इफ्तिकार हुसैन, तो यहाँ से कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप अगर देनी हो तो यहाँ से इफ्तिकार हुसैन एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं।
बात करें यहाँ से निक ग्रे की, तो ये प्लेयर्स मुझे काफ़ी अच्छा लगा। राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेता है, plus right arm medium fast गेंदबाजी करवा लेता है। नौ मैचेस के अंदर एक सौ इकहत्तर रन है, पाँच विकेट भी ली हुई है, तेरह ओवर्स की गेंदबाजी की, यानी कि हर एक मैच में लगभग आपको एक दो ओवर्स करता हुआ नजर आ सकता है। बाकी बैटिंग से भी अच्छा खासा कर सकता है। तो यहाँ से निक ग्रे हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। इवन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए भी बेस्ट चॉइस रहने वाले हैं यहाँ से निक ग्रे। बात करें यहाँ से जैक हॉल की, आठ मैच के अंदर 120 रन है सत्रह के एवरेज से, और टी ट्वेंटी के अंदर दो विकेट भी निकाले हुए हैं, तो सोलह ओवर्स की गेंदबाजी, यानी कि हर एक मैच में आपको एक दो ओवर्स करता हुआ नजर आएगा, प्लस थोड़ा सा ऊपर बैटिंग करने के लिए आएगा। हो सकता है आपको वन डाउन या ओपनिंग में भी दिख जाए, तो यहाँ से आपको बैटिंग से बॉलिंग से दोनों ही से अच्छा करता हुआ नजर आ सकता है यहाँ से जैक हॉल। बात करें यहाँ से एंड्रयू ब्रिटन की, तो आठ मैच के अंदर एक सौ आठ रन है, इक्कीस के एवरेज से रन किए हुए, छः विकेट भी निकाले हुए, तो एक अच्छी चॉइस है यहाँ से एंड्रयू ब्रिटन, और आप उनको लेके जा सकते हो। वैसे इनका सिलेक्शन भी ज़्यादा नहीं है। इसमें कैसा है ना, देखो अच्छे अच्छे जो भी प्लेयर्स हैं ना उनके सिलेक्शन काफ़ी कम है, तो इस मैच के अंदर आपको ग्रैंड लीग के लिए अच्छी टीम बनाने का मौका मिलेगा और आपको अच्छे से वीडियो को समझना है और अच्छे से टीम बनाना है। अगर आप चार पांच टीम अगर बना लेते हो वीडियो के अकॉर्डिंग, जो भी स्टेटिकल के हिसाब से बना लेते हो, तो आपको हो सकता है ग्रैंड लीग ग्रैंड लीग में अच्छा रैंक करने का मौका मिल सकता है आज की मैच के अंदर। बात करूँ यहाँ से ओसिन रेनॉल्ड की, तो दस मैच के अंदर तैंतीस रन है और चार विकेट भी निकाले हुए, सत्ताईस के सत्ताईस ओवर्स भी किए हुए, यानी कि हर एक मैच में आपको पूरी ओवर्स करता हुआ नजर आएगा यहाँ से Oisin Reynolds. Right handed batting करवा लेता है, plus right arm medium fast गेंदबाजी करवा लेता है, तो एक अच्छी चॉइस हो सकती है यहाँ से ओसिन रेनॉल्ड। ये बात बात करें यहाँ से Ryan McBride, right hand batting करवा लेता है, प्लस राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी करवा लेता है। सात मैच के अंदर सात विकेट है टी ट्वेंटी के अंदर, ओवर्स हर एक मैच में लगभग पूरी करवाएगा और आपको हर एक मैच के अंदर विकेट लेता हुआ नजर आ सकता है। सेम सिचुएशन यहाँ से रियान बरार के बारे में बताऊंगा। लेफ्ट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, plus right arm medium fast गेंदबाजी करवा लेते हैं। ये बंदा आपको डेथ ओवर्स में भी गेंदबाजी करता हुआ नजर आ सकता है यहाँ से रियान बरार। तेईस ओवर्स की, यानी कि हर एक मैच में लगभग पूरी ओवर्स करता हुआ नजर आ सकता है यहाँ से रियान बरार। बात करें यहाँ से एवान विल, विल्सन की, आठ मैचेस खेले जहाँ पर बासठ सिक्सटी टू रन है, बारह के एवरेज से, तीन विकेट भी निकाले हुए। हर एक मैच में लगभग आपको एक आधी ओवर्स करता हुआ नजर आ सकता है। थे राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, plus right arm medium fast गेंदबाजी करवा लेता है। बात करें यहाँ से सिमोन ऑल्फेर्ट की, तो दो मैच के अंदर सत्रह रन है, अंडर नाइनटीन वनडे खेले हुए हैं, राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, plus right arm medium fast गेंदबाजी करवा लेते हैं। तो ये जो डोमेस्टिक लेवल के वनडे होते हैं ना अंडर नाइनटीन के, आयरलैंड की तरफ से, वहाँ से सेमोन ऑल्फेट वहाँ से खेल चुके हैं। लेकिन लास्ट मैच में इनके क्लब की मैचेस में उनका जो नंबर था काफ़ी नीचे था, I think ग्यारह नंबर पर हो सकता है, ऊपर नीचे भी इनका नाम हो सकता है, लेकिन आपको खेलते हुए डेफिनेटली नज़र आएंगे यहाँ से सेमोन ऑल्फेट। तो आ, अपने हिसाब से उनको लेना चाहो तो ले सकते हो। बात की बात करें यहाँ से एडम मैक मैकडेड की, तो एक मैच खेले जाओ सत्रह रन है, टी ट्वेंटी टी ट्वेंटी खेले हुए, राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, प्लस ऑफ ब्रेक गेंदबाजी करवा लेते हैं। और यहाँ से बात करूँ ग्रीम मैक कार्टर की, तो दो मैच के अंदर दो मैच खेले हुए, पाँच ओवर्स की गेंदबाजी की हुई, लेकिन रन्स के भी कोई रिकॉर्ड्स नहीं है और विकेट्स के भी कोई भी रिकॉर्ड्स नहीं है। तो स्मॉल लीग में तो हम लोग उनको अवॉइड करके ही जाएंगे अगर खेलते हुए नज़र आए तो।
बात करूँ यहाँ से ग्रिफिन्स की तो ये इनके जो प्लेयर्स हैं ना वो भी सारे इंटरनेशनल प्लेयर हैं। I think ये देश का नाम मैं एक मिनट, तो एक गंसी करके देश है और वहाँ के प्लेयर्स है सारे इंटरनेशनल, तो वहाँ उनकी तरफ से खेले हुए हैं। तो यहाँ से डेमियन वॉलन आपको ओपनिंग करते हुए दिख सकते हैं। एवरेज काफ़ी अच्छी है, पाँच मैच के अंदर 159 रन है, इकतीस के एवरेज से रन किए हुए, तो आपको अच्छा कर सकते हैं। यहाँ से बैटिंग की बैटिंग सेक्शन की बात करें तो आपको आपके लिए अच्छे अच्छे ऑप्शन होने वाले हैं। यहाँ से Daniel Wallen right handed batting करवा लेते हैं, प्लस राइट आर्म स्लो गेंदबाजी भी करवा लेते हैं, तो हो सकता है एक आधी गेंदबाजी भी करवा ले और विकेट भी निकाल ले। बाकी यहाँ से रॉब थॉम्सन की बात करें तो अठारह मैचेस के अंदर एक सौ चौपन रन है, पच्चीस के एवरेज से रन किए हुए, तीन विकेट भी निकाले हुए, बारह ओवर्स की गेंदबाजी की है। हो सकता है एक आधी ओवर्स डाल सकते हैं, लेकिन रेगुलर बेसिस पर ओवर्स नहीं करवाते। हाँ, इनका नाम आपको बॉलिंग सेक्शन में मिलेगा, लेकिन टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाएंगे यहाँ से रॉब थॉम्सन। और यहाँ से बात करो डेनियल ली मिजियर की, तो सात मैच खेले जहाँ पर एक सौ चौंतीस रन है, तेरह विकेट है, तो ये एक अच्छी चॉइस हो सकती है आपके लिए। अगर कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप देना चाहो तो यहाँ से डेनियल ली मिजियर आपके लिए अच्छी चॉइस हो सकते हैं। सात मैचेस के अंदर एक सौ चौंतीस रन और तेरह विकेट ओडीडी के अंदर है, यानी कि उनके जो डोमेस्टिक लेवल के ओडीडी होते हैं वहाँ का रिकॉर्ड है। बात करें यहाँ से बेन फीचर की तो ये ओके ओके पिक रहेंगे। नौ मैच के अंदर 68 रन है, दो विकेट्स भी लिए हुए, तो अपने हिसाब से उनको मौका देना चाहो तो दे सकते हो। राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, plus right arm medium fast गेंदबाजी करवा लेते हैं। और यहाँ से बात करूँ ग्लेन ली टीजियर की तो नौ मैच के अंदर नौ विकेट से पचहत्तर रन भी किए हुए ओडीडी के अंदर। राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, प्लस स्पिन गेंदबाजी करवा लेते हैं, तो अपने हिसाब से एक अच्छी चॉइस हो सकती है यहाँ से ग्लेन ली टीजियर, जो कि बैटिंग से बॉलिंग से दोनों ही से अच्छा करते हुए नजर आ सकते हैं। हाँ, हालांकि थोड़े से ऊपर भी बैटिंग करवा सकते हैं, बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है। बात करें यहाँ से डेविड हुपर की, नौ मैच के अंदर 76 रन है, पंद्रह पॉइंट बीस की एवरेज से नौ विकेट भी निकाले हुए टी ट्वेंटी के अंदर इकतीस पॉइंट दो ओवर्स की गेंदबाजी भी की है। यानी कि हर एक मैच में लगभग पूरी ओवर्स करते हुए नजर आएंगे, प्लस विकेट लेते हुए भी नजर आ सकते हैं, प्लस ये बंदा आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाता हुआ नजर आ सकता है। मैंने छः नंबर पर मेंशन किया है इसको, लेकिन हो सकता है ये वन डाउन वन डाउन या फिर ओपनिंग भी कर सकता है यहाँ से डेविड हुपर। अच्छी चॉइस है यहाँ से, कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप भी देना चाहो तो डेविड हुपर को दे सकते हो, ये बंदा कभी भी कमाल कर सकता है। बात करें यहाँ से ल्यूकली टीजियर, जो कि चौदह मैचेस के अंदर चौदह सॉरी दस मैच के अंदर चौदह विकेट्स है, अड़तीस रन किए हुए टी ट्वेंटी के अंदर, उनचालीस ओवर्स की गेंदबाजी की, यानी कि हर एक मैच में लगभग पूरी ओवर्स करवाएगा यहाँ से ल्यूकली टीजियर, और अच्छी चॉइस होने वाला है। और इनको भी आप कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप दे सकते हो। बाकी बात करें यहाँ से जॉर्डन मार्टेल के तीन मैच खेले टी ट्वेंटी, जहाँ पर छः विकेट निकाले, यानी कि हर एक मैच में लगभग दो की एवरेज से, तो हर एक मैच में आपको ओवर्स करते हुए नजर आएंगे, प्लस विकेट लेते हुए भी नजर आ सकते हैं यहाँ से जॉर्डन मार्टेल। बाकी यहाँ से डैन मुल्लन की बात करें तो आठ मैच खेले जहाँ पर इक्कीस रन किए, दस विकेट निकाले हुए हैं ओडीटी में, तो आपको ये बंदा भी हर एक मैच में लगभग पूरी ओवर्स करता हुआ नजर आ सकता है। राइट हैंड बैटिंग करवा लेता है, plus right arm medium fast गेंदबाजी करवा लेता है। यहाँ से बात करूँ एडम वेकफोर्ड जो कि राइट हैंड बैटिंग करवाएगा plus right arm medium fast गेंदबाजी करवाएगा। तीन मैच के अंदर तीन विकेट है टी ट्वेंटी के रिकॉर्ड रिकॉर्ड से उनके। और यहाँ से बात करूँ एडम मार्टेल जो कि दो मैच के अंदर एक विकेट निकाले हुए हैं, राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं प्लस लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करवा लेते हैं। तो इनको हमें नोटिस करके चलना है क्योंकि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है ना, उनकी विकेट लेने की कैपेसिटी काफ़ी अच्छी होती है। तो यहाँ से एडम मार्टेल भी एक अच्छी पिक हो सकते हैं, ज़्यादा जनता की नज़र भी नहीं होने वाली है, तो यहाँ से हम लोग उनको पिक करके जा सकते हैं। लेकिन देख लेते हैं आगे हम टीम बनाते हैं तब देख लेते हैं। बाकी बेंच की बात करें तो आपको जेसन मार्टिन बेंच पे दिख सकते हैं जो कि एक मैच खेले हुए, बैटिंग से बॉलिंग से कोई भी परफॉर्मेंस नहीं। यहाँ से ल्यूक बिचार्ट की बात करें तो वो भी एक मैच खेले जहाँ पर उनके पास भी बैटिंग से बॉलिंग से कोई भी रिकॉर्ड्स नहीं है, लेकिन चार ओवर्स की गेंदबाजी जरूर की है उन्होंने, जहाँ पर विकेट उनको नहीं मिला हुआ है। बाकी टॉप पिक्स की बात करें तो इस मैच के लिए हमारे लिए एन ग्रे, यहाँ से डी होपर और यहाँ से एल ली मिजियर, यहाँ से आर थॉमसन और यहाँ से आई हुसैन हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। बाकी कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप ऑप्शंस में उन्हीं की, इन्हीं प्लेयर्स की लिस्ट में से एन ग्रे हैं, एल ली मिजियर है, यहाँ से डी हुपर है और यहाँ से आई हुसैन को आप कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप दे सकते हो। तो चलिए लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में से मैंने डी बरार को पिक किया हुआ है। बाकी बैटिंग सेक्शन की बात करूँ तो डी हुपर को मैंने पिक किया, यहाँ से आई हुसैन है, डी ली मिसिजियर है, यहाँ से डी वॉलन है। यहाँ से आप जैक हॉल को लेना चाहो तो ले सकते हो, अच्छी पिक हो सकती है। वहाँ से मुर्डॉक की बात करो तो वो भी टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवा सकते हैं। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन की बात करो तो यहाँ से जे मार्टेल, एन ग्रे और यहाँ से एल डी टीजियर को मैंने पिक किया हुआ है। बाकी बॉलिंग सेक्शन की बात करो मैक मैकबेथ है, यहाँ से आर थॉमसन और यहाँ से डी मुल्लन को मैंने पिक किया हुआ है। बाकी सारे ऑप्शंस आपको आ, मैंने वीडियो के अंदर बता दिए, लेकिन यहाँ से एक ऑप्शन आपको बताओ तो यहाँ से एंड्रयू बिटॉन एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं आपके लिए। कैप्टनशिप की बात करूँ तो यहाँ से एन ग्रे को मैंने दिए, वाइस कैप्टनशिप मैंने एल डी टीजियर को दी है, लेकिन मैं कभी काफ़ी सारे चेंजेस कर सकता हूँ। ऑप्शंस आपके सामने हैं, जो ऑप्शंस दिए हुए उनके उनके अंदर से मैं कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप दे सकता हूँ। तो कुछ इस तरह से टीम हो सकती है, लेकिन याद रहे ये डेमो टीम है, फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम मिलेगी कहाँ पर आपको? टेलीग्राम में। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो लिंक से जुड़ सकते हो या फिर आप टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा चैनल मिल जाएगा, सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना है। तो यहाँ पर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर जरूर कर सकते हो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो जहाँ पर आप अच्छी विनिंग कर सको वो सारी वीडियोज़ आपको जल्दी से जल्दी मिलते रहे। तो हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। जय हिंद, जय भारत।